दोस्तों, अगर आपको झट से बहुत कुछ सीखना है तो TRS clips हिंदी के चैनल पे आपका स्वागत है। बहुत ज्यादा अच्छा लग रहा है कि आप घर आ गए। जनरली कैसे हो आप?
मस्त, अभी थोड़ा सा ब्रेक चल रहा है, सो अभी फिर वापस cricket स्टार्ट होगा क्योंकि काफ़ी टाइम के बाद दो महीने का ब्रेक मिला है।
ओके,
ipl के बाद वाइट बॉल cricket काफ़ी टाइम के बाद हो रही है वेस्ट इंडीज़ में, तो I am very excited.
Okay, आप क्या करते हो ब्रेक में?
ब्रेक में रेस्ट, स्पेंड टाइम करता हूँ फैमिली के साथ, वाइफ के साथ, और जस्ट नॉर्मल लाइक ये मेरा प्रॉपर चिल पीरियड है।
ओके, रेस्ट आपके लिए क्या होती है वैसे?
Rest for me is like mentally, क्योंकि जब आप cricket वगैरह खेलते हैं तो बहुत सारी चीज़ें माइंड में चलती है, थोड़ा प्रेशर भी होता है because every match you have to perform.
okay,
और यहाँ पे आगे is like with our people I feel so relax कि हाँ कुछ भी कर सकते हैं।
क्योंकि फैमिली जज नहीं करती, क्योंकि cricket के सक्सेस के साथ फेम भी इंक्रीज होता है और फेम के साथ जजमेंट इंक्रीज होती है आजकल।
या डेफिनेटली वो तो है आजकल। Thanks, आजकल thanks to social media for that.
Okay, आपको देखकर ना मुझे कभी-कभी बहुत अच्छा लगता है, कभी-कभी बहुत बुरा लगता है।
<laughs> क्यों?
पूछो क्यों? ओके, अच्छा लगता है आपकी सफलता देखकर, most wickets in IPL, and generally मैंने आपका, आपके पूरे करियर को एज अ फैन ट्रैक किया है from your first game for RCB.
Okay.
बुरा इसलिए लगता है क्योंकि आप एक जमाने में mumbai indians के लिए खेलते थे।
<laughs>
<laughs> क्यों क्यों नहीं खेलते अब?
वो ऑप्शन का होता है, वो हाथ में नहीं होता।
ओके।
और क्योंकि अगर देखा जाए तो मेरा जर्नी वहीं से स्टार्ट हुआ है 2011 में। और उस टाइम क्या होता था, उस टाइम ऑप्शन नहीं होता था तो आपको साइन करते थे।
हम्म।
तो मैं यहाँ पे डीवाई पाटिल टूर्नामेंट खेलने आया था। आई थिंक उस टूर्नामेंट ने काफ़ी हेल्प किया क्योंकि ओ एन जी सी उस टाइम मैं एयर इंडिया से खेलता था। तो जिसमें आया तो हम क्वार्टर फाइनल हारे, तो जैसे ही मैं एयरपोर्ट के लिए वापस जा रहा था तो मेरे को रिलायंस से फ़ोन आया हमारे मैनेजर को कि we want to sign him, and very excited. मैं अंदर घुस गया था एयरपोर्ट के, तो देन फिर वापस आया, देन आई वेंट टू उनका ऑफिस है I think Navi Mumbai, so I went there, I sign, I was very excited कि मतलब ipl यार, मतलब उस टाइम देखते थे, 3 साल टीवी पे देखा था, तो वो एक इट्स अ गुड जर्नी।
<laughs> आप कौन सी टीम को सपोर्ट करते थे एज अ फैन?
स्टार्टिंग से uh, मैंने राजस्थान को किया है क्योंकि Shane Warne sir was my legend, तो मैं हमेशा मतलब एक उनको देखता आया हूँ।
okay. हम्म।
और जो लेग स्पिन मैंने सीखी, पहले मेरा एक्शन उनकी तरह था अंडर 19 तक, बिल्कुल डिटो वैसे स्लो चल के।
<laughs>
और उनका एक पोस्टर होता था जीभ निकाल के, वो पोस्टर मेरे रूम में होता था। तो मतलब राजस्थान को सपोर्ट किया। और 2010 में मैं उनके प्रोवेल्स में था, और क्योंकि उस टाइम ये था कि nineteen plus nine, under nineteen you can't play IPL, तो इस वजह से मैं टीम में नहीं आ पाया था।
ओके। हम्म, हम्म। ओके।
वाओ मतलब आप ओरिजिनली rajasthan royals को सपोर्ट करते थे।
या नहीं डेफिनेटली बस थोड़ा सा एक मिसिंग है कि शेन वॉर्न सर से मैं नहीं मिल पाया, क्योंकि मेरे को बाद में पता लगा था कि सरप्राइज़ होने वाला है मेरे लिए कि वो वन वीक के लिए आ रहे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली जो हुआ फिर वो थोड़ा सा उस टाइम दो तीन दिन लगा मेरे को।
आज कैसा लगता है? एक और Podcast ओरिएंटेड चीज़ कहना चाहूँगा एज अ फैन बहुत लोगों को बहुत अजीब लगा था जब rcb ने आपको रिटेन नहीं किया। आपको कैसा लगा था?
डेफिनेटली बहुत बुरा लगा था, क्योंकि अगर मेन मेरा जर्नी स्टार्ट हुआ वो आई थिंक 2014 से स्टार्ट हुआ।
ये Sorry sir as a fan ये सबसे वियर्ड क्रिकेटिंग डिसीजन है।
<laughs>
मतलब किसी को ये uh, समझ नहीं आया। ऑनेस्टली और ये मैं आपको कॉम्प्लीमेंट करने की कोशिश नहीं कर रहा हूँ मैं एज अ cricket वॉचर बता रहा हूँ।
Yeah, yeah,
<clears throat> बहुत ऑब्वियस चीज़ है कि आपको मतलब जब हाँ, पता है फैंस गेस करते हैं एक साथ में जब रिटेंशन लिस्ट निकल के आती है तो फैंस गेस करते हैं कि कौन रिटेन होगा।
yeah, yeah,
Everyone had kept your name in RCB's list तो बहुत वियर्ड लगा।
yeah.
पर अब अब बताओ।
नहीं मुझे भी लगा था क्योंकि आठ साल मैं वहाँ से खेला, सब कुछ मुझे आई थिंक डेफिनेटली मैं बोलूँ कि rcb ने मेरे को इंडियन कैप भी दिया, क्योंकि उन्होंने मेरे को चांस दिया अपने आप को परफॉर्म करने का। जब मैं 2014 में आया था, फर्स्ट मैच से मेरे को एक विराट भैया ने एक ट्रस्ट दिखाया, फर्स्ट मैच से मैंने स्टार्ट खेलना स्टार्ट किया। फिर थोड़ा सा बुरा लगता है कि आठ साल या एक, एक हो जाता है, एक मतलब एक फैमिली बन जाती है, क्योंकि मैंने देखा था कि अरे yuzi ने बहुत पैसे मांग लिए होंगे, yuzi ने ये मांग लिया होगा, वो बहुत सारी चीज़ें आई थी।
कनेक्शन
तो इसलिए फिर मैंने एक इंटरव्यू में बोला था कि मैंने कुछ पैसा नहीं मांगा, मैंने कुछ नहीं बोला कि भाई मेरे को इतना पैसा चाहिए, मुझे मेरे को पता है मेरे को मैं कितना डिज़र्व करता हूँ मैं। और द वर्स्ट थिंग कि मेरे को इस, इस बात का ज़्यादा बुरा लगा था कि मेरे को कोई फ़ोन कॉल नहीं आया, कुछ नहीं आया, ना मुझे बताया गया कि आप एटलीस्ट बात करते हैं, क्योंकि मैं आई थिंक उनके लिए 114 मैचेस खेल चुका था और मेरे को कुछ नहीं पता लगा कि मतलब क्या हुआ। सडनली मैं ऑक्शन में आया तो दे प्रॉमिस मी कि हम आपके लिए ऑल आउट में जाएंगे, ऑल आउट जाएंगे। मैं कहा ठीक है, अगर समवन टेलिंग मी, मैं कहा ठीक है। लेकिन जब अ, उधर गया तो आई वाज वेरी एंग्री कि मैंने आठ साल किसी टीम को दिया है और आई वाज को Chinnaswamy is my favourite ground और वहाँ के लोग मतलब <laughs> ये, ये, तो वहाँ से मेरे को बुरा लगा, तो आई वाज वेरी एंग्री।
हर cricket फैन का फेवरेट ग्राउंड एनीवे बोलो भाई।
दो तीन दिन में आई थिंक मैंने कोचेज से बात भी नहीं किया जो rcb के थे। इवन फर्स्ट मैच जब हम अगेंस्ट खेले राजस्थान वर्सेस, तो मैंने किसी से बात नहीं किया। इवन अब वो चीज़ ऑक्शन एक ऐसी चीज़ है उसमें कुछ भी हो सकता है, आप कहीं भी जा सकते हैं। लेकिन आई रियलाइज़ कि ठीक है जो भी होता है अच्छे के लिए होता है। लेकिन मेरे को एक प्लस पॉइंट ये हुआ कि राजस्थान में आगे मैं डेथ बॉलर बन गया, मैंने डेथ में बॉल डालना स्टार्ट किया।
हम्म
उससे पहले मैं rcb में तो मैं आई थिंक सिक्सटीन ओवर से पहले मेरे ओवर खत्म हो जाता और मैक्सिमम मैक्सिमम सेवनटीन जब जरूरत पड़ता था। लेकिन यहाँ पे आके मैं एक डेथ बॉलर बना, मेरी cricket की ग्रोथ फाइव टेन परसेंट बढ़ी।
हम्म
Then I realise कि यार जो चीज़ होता है अच्छे के लिए होता है। लोग मतलब दस सात साल के बाद दूसरी टीम में भी जाते हैं, तो इस it's fine as a professional cricket आपको लेना पड़ता है। तो वो एक अटैचमेंट डेफिनेटली है rcb के लिए, चिन्ना स्वामी वहाँ के लोगों के लिए, बट कहीं ना कहीं उस राजस्थान में आना मेरे को मेरी cricket वाइज बहुत हेल्प किया है।
प्लस जो आपने कहा बचपन में आप राजस्थान के फ़ैन थे, तो कभी कभी ऊपर वाला ऐसे ही स्टोरीज प्लान करता है आपके लिए।
या यस बिल्कुल।
आप इस नज़रिए से देखते हो?
अब इतना तो खैर मैं सोचता नहीं हूँ कि मतलब, पर ये था कि आ, मेरे लिए ये था कि यार मैं आ, जब राजस्थान आया तो I was more free mind wise, more free कि मैं ज़्यादा चीज़ें कर सकता हूँ और अपने हिसाब से चीज़ें कर सकता हूँ।
ओके, आई डोंट नो ये सवाल पोलाइटली मैं कैसे पूछूं, इसलिए मैं बस ऐसे ही पूछूंगा। RCB Jeetti Kyun Nahi?
<laughs> It's a good question. आठ साल से आठ साल मुझे भी हो गए थे ढूंढते हुए, पर अभी तक सवाल ढूंढ रहे।
मतलब क्योंकि ऑन पेपर मैं बोलूंगा भी नहीं, हर फैन को पता है,
आई थिंक 2016 में सबसे बेस्ट टीम था हमारा, जब क्रिस गेल थे, के एल थे, वो अनफॉर्चुनेटली हम फाइनल हार गए।
याद है।
आई थिंक वो सबसे बुरा मेरे लिए ipl रहा होगा, मतलब कि फाइनल में पहुंचे, क्योंकि हमारा सिचुएशन ऐसी हो गई थी हमें सात में से छः मैच जीतने हैं उस सीज़न, हम सात के साथ में छः मैच जीते।
हम्म,
फिर लास्ट में क्वालिफायर में एक ऐसा आ गया था कि दिल्ली का मैच था रायपुर में, जिसमें मेरे को फर्स्ट टाइम पर्पल कैप मिली थी, वो भी दो दिन के लिए।
याद।
<laughs> तो वो एक ऐसा था कि अगर हम हार गए तो हम टॉप फोर से बाहर हैं, जीत गए और सेकंड आएंगे। तो वो मैच जीते, तो वो एक रोलर कोस्टर वाला सी, सीज़न था। और फाइनल डेफिनेटली आप चिन्ना स्वामी में खेल रहे हो and you playing with you know in RCB only, and वो आठ दस रन से जो मैच आ रहे हैं ना, आई थिंक वो ज़्यादा वो था।
बट एज अ वो एक cricket एक्सरे Vibe पूछ रहा हूँ कि कभी ऐसे डिस्कशंस हुए हैं नॉकआउट के बाद या फाइनल के बाद, या कि यार
नहीं, I think, बात होती है कि नेक्स्ट ईयर क्या कर सकते हैं। अब उस चीज़ पे अगर आप बात करते हो तो आप पिछले छः साल की भी बात कर सकते हो यार नहीं जीते, पर ये है कि आप जब अच्छी cricket खेल के हारते हो ना तो आपको इतना बुरा नहीं लगता। एक होता है यार चलो हमने ट्राई किया, और एक होता है यार स्टार्टिंग से ही हार गए, क्योंकि हम एक बार ऐसा हुआ कि हम छः मैच लगातार भी हारे हैं, तो सातवां मैच जब हम जीते थे हमने ऐसे इंजॉय किया जैसे हम फाइनल जीत गए। <laughs> तो cricket आपको ऐसे भी दिखाती है कि यार कब जीतेंगे।
हम्म।
और वो भी हम एक रन से मैच जीते थे, वो भी चेन्नई के अगेंस्ट, वो फिर पार्थिबिया ने रन आउट कर दिया था।
<laughs>
तो मतलब ऐसे ऐसे मैच मतलब आपको एक पॉजिटिव पॉइंट देते हैं।
हम्म।
आप जीतना, क्योंकि जीतना एक ही टीम है। इस साल हमारी सबसे बेस्ट टीम थी राजस्थान, लेकिन हम क्वालिफाई भी नहीं हो पाए। तो ये चीज़ें आती है, बट कुछ चीज़ें जब हाथ में होती नहीं तो हम उसके बारे में ज़्यादा सोचते नहीं हैं।
हम्म। ओके, टीम्स की आइडेंटिटी होती है क्या?
क्योंकि एज अ फैन कभी कभी ऐसा लगता है कि हाँ टीम्स की आइडेंटिटी होती है। फॉर
डेफिनेटली जैसे अ, अगर सी एस के में देखा जाए तो माही भाई हैं और एम आई में रोहित भी आए हैं और RCB में या लेकिन मेन अगर देखा जाएगा तो रोहित भैया इज़ मेन, क्योंकि पांच ipl टाइटल जब वो एम आई में आए थे तो 2011 में वो आए थे, हमने फर्स्ट टाइम चैंपियंस लीग जब जीता था, देन 2013 में हमने दोनों जीता।
एम आई में यंग क्रॉप हमेशा यंग परफॉर्मर्स होते हैं। जी। जी जी।
देन वहाँ से क्योंकि मैं फिर rcb चला गया था, लेकिन जैसे rcb में है विराट भैया, ए बी सर थे, क्रिस गेल, तो वो एक आइकन जब प्लेयर होता है ना तो मतलब उसका थोड़ा सा फैन बेस का फ़र्क पड़ता ही है डेफिनेटली।
नहीं पर टीम के Vibe पर भी फर्क पड़ता है।
नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, मतलब आप कितना भी हो, क्योंकि आप उनके साथ काफ़ी खेल चुके हो और वो आप लोगों को वैसे ट्रीट करते हैं जैसे मतलब आप भी उनकी तरह उतना मैचेस खेल चुके हो। तो कोई ऐसा नहीं होता कि फर्स्ट सीज़न किसी का है, सेकंड सीज़न किसी का है, वो आपसे अपने तरीके से बात करेंगे, वो आपको रिलैक्स करवाएंगे, या वो कोच बात का टाइम नहीं मिला वो आप कोचेज़ को बोल देंगे कि आप इस पर ध्यान रखिए।
दोस्तों अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो डेफिनेटली हमारी प्लेलिस्ट देख लीजिए, ऐसे ही वीडियोस आपको वहां भी मिलेंगे और डेफिनेटली TRS clips हिंदी को सब्सक्राइब कीजिए।